हेलो यो मैं हूँ उन पवार आज इस वीडियो में एम जी एक्टरे कुछ उनीक फीचर्स देखेंगे उनीक फीचर्स से मतलब आजाता है कि जो आपको इसकी ही सेगमेंट में किसी और गाड़ी में फीचर्स नहीं मिल रहे अगर हम लेते हैं टाटा हैजियर को या क्या अगर में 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 मीटर को लिचित को उनलोग के तो लेपट साइड Sugius में मीटर दिया गया हbane और राइड साइड में में को आरपी मीटर दिया गया है तो उल्टा क荷़्ियर необ enforced इंटी की स्वी गाड़्य注 में टोम्ती है तो इससे अगर आप नहीं नहीं इसको चलाओ गया इसको चलती भी देखोगे तो कन्फूज जरूर होगे कि भाई ये जो स्पीड वाली सुई है उल्टी कैसे गूम रही है लेकिन भाई अगर आप इसको रेगुलरली चलाओगे गाड़ी को तो यूज्ट हो जाओगे और थ कि गाड़ी को चल रहें टाट हरियर क्या सेल्टोज रेमजेक्टर क्रेटा को भी उठालो सबसे ज्यादा पावरफुल इसका इंजन है चाहे पैट्रोल लेल और इसका वन फुटी थी पैस की पावर जेनरेट करता है जो कि जो क्यास हैल टोस का जीटी लाइन है स्पोर्ट अगर उसकी डीजल इंजन की बात करते हैं तो वह न फुटी पीस की पावर जेनरेट करके देता आपको अराउंड एक सो सब्सक्राइब लिए अगर बात कर रहें तो पैट्रोल इंजन में आपको एक हाइब्रीड भी मिल जाता है जो की माइल हाइब्रेड उसको एम जी ब उनिक फीचर के हम बात करते है तो वह इसका Nurman्ट इसकी युनिक है वह एकर आप क्या साइल टोटय फिंड वाले से बहुत जादा मिल रहे है धान आपको एस्ली अन फैर्स प्रूल इंगर झारने फेल माजनी मिल यस्तिया के लिए मिलता है तो आप जो है एसकी प्रिमियम सर्विस्स आइंडिया की वहीं क्या सब्सक्राइब आपको एसे कुछ एपस नहीं मिलते हैं ऐसे कुछ एपसे मिसिंग है वह टॉम टॉम का इंबिल्ट एप्लिकेशन मिल जाते हैं तो इस तरह से आप ओल के भी जैसे आप वोस कमांड दोगे तो संरूफ खुल ज अचा लेकिन थोड़ा टाइम लगता है वाई एक देड़ सेकंड बाद लेट रिस्पॉंड गड़ता है अगर आप कुछ भी इसको कमांड देते हो तो इस आप से थोड़ा इंप्रूव्मेंट की इसको ज़र रहता है और तुनीक फीचर एम जी एक्टर का इसका साउंड स सिटम किसी गाड़ी में बैठ जाना इसके सेक्मेंट में भाई बहुस के क्या साइल टोड़ में बहुस के आर्ट स्पीर सिटम आते हैं उसमें सब्वू पर भी रखावा डिक्गी में डेस बोर्ड के यापे वी स्पीकर है और जो आपको एम जी एक्टर में तेवरा आपक जो को पैसेंजर सीट होते उसके नीचे ही एमप भी रखा हुआ इस गाड़े में जिसकी वजासे जो साउंड से निकल के आती है कमाल के आती है वाई 았어 तो जैसे मैं Code Driver कि या बता ही रहा थै लेक्टरीकली अडजेस्ट कर सकते हो ड्राइवर का ठोन थीज़न आपको मैनूली कुछ नहीं करना बस बटन दबा क्ऊ में में कर सकते हो वहीं आपको जो पैसेंजर साइड है code driver साइड है उसमें भी आपको एलेक्टरिकल एड़ेस्मेंट का ओप्शन मिल जाता है 3 वे आप एड़ेस्ट कर सकते हो क्या साइल टोस की बात करते है तो उसमा मैनुल है जो बस एक सिंगल जो ड्राइवर वाली है वो अप एलेक्टिक लिगर सकते हो सब्सक्राइब करना पड़ेगा उसमें आप एक सिंगल तस दबाओगे और जो अपने बूट बंद हो जाएगा तो यह भी ज्यादा वह तो होता है यह थोड़ी सी जान लगाने पड़ते हो बंद हो जाता लेकिन एमजी ने भाई दिया है सहरी लोगों के लिए एक बटन दबाके अपने डिगगी बंद हो जाए तो वह भी एक यूनिक फीचर है जो आपको क्या सेल्टोस बगरा में देखने को नहीं मिलता पावर टेल गे यह थोड़ी मुश्किल से हो जाती है साइड वाइड नहीं देख पाते इन सीचों के बचासे प्लस इस गाड़ी में आपको नहीं देखने को मिलेगा आपको हीटेड हो आर्वम समिल जाते हैं जब भी बार इस वगरा के मोसम में आपके यह इन पर धुन्द जम एगी तो हटके आपको बढ़िया व्यू मिलेगा जो कि एक्टर के बढ़िया बात है ड्राइविंग एक्सप्रेंस आपको इसमें पर्फॉमेंस से लो फीचर से लो हर तरीके से बढ़िया मिलता है चाइनी चाइनी लोग कर रहे है भाई भगवान जाने क्यों कर रहे है एट उनीक पीचर वाइस गाड़ी का आपको इस गाड़ी में सबसे बड़ा डाइमेंशन मिलते हैं चाहिए लेंद ले लो वेड़त ले लो हाइट ले लो बील बेस ले लो सब में आपको जो एमजेक्टर वो टाटा एरियर अंड़ी करेटा और जो यह अपनी किया सेटो अब नहीं सब्सक्राइब के लिए और साइड में आपको जो कर्टेन टाइप एर बैग होते हैं साइड करेटेंस वह आपको मिल जाते हैं नेक्स्ट बड़िया फीचर वाइस गाड़ी का आपको पैनोरेमिक संरूफ मिल जाती है ठाटेजर आपको जो संरूफ हो प्रोवाइड नहीं करती है क्रेटा का आप टॉब मोडल में जाओगे बहुत महांगा पड़ जाता है वह उसमें आपको संरूफ मिलती है और लोग नेक्स्ट बड़िया फीचर एमजेक्टर का आपको चारो ही जो ब्रेक्स है वो डिस्क ब्रेक्स मिल जाती है अब्यस बड़िया वगरा सारी कुस गाड़ी में सेट है जो गाड़ी को बड़िया चलने के लिए परफट बना देते हैं यह तो हो गए तो यूनिक फीचर्स आउसके साथ जो बड़िया फीचर और भी है गाड़ी में उनके बात कर लेते हैं एब्यस और एबीडी ब्रेकस पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं वहीं क्या साथ उसके दर जो क्या सब्सक्राइब वह बढ़ जाता है आइसोफिक चाल्ड शीट्स माउंट है लेक्ट्रोनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम और वीकल स्टेबिलिटी मैनेजमेंट सिस्टम भी है ट्रेक्शन कंट्रोल सिस्टम हिल होल्ड कंट्रोल एंबियंट लाइटिंग और इंफोटेनिमेंट में एक 4G किसिम नहीं 5G चलाओ गया अभी तो फोटी जल रहा है लेकिन जब फाइव इंडिया में आज आएगा अगले तीन सालों में तो वह आप 5G चला सकते हो तीन साल का सब्सक्रिप्शन फिरी है सारी एप्स का जो प्रीमियम एप आप यूज़ करोगे में तो यह थे वाई कुछ यूनिक फीचर्स एमज़ एक्टर के आपको क्या सब्सक्राइब कर सकते हो थैंक्यू सो मच